हेलो जी, कैसे हैं आप लोग? Good evening, this is Manjeet Rawat, your online instructor. So एक बार फिर से वेलकम है आपका Teach Me Cloud के यूट्यूब चैनल पे। और guys, as per the heading अगर हम बात करें तो आज हम बात करने वाले हैं FSMO रोल के बारे में। FSMO रोल जो है हमारा वो सर्वर या Active डायरेक्टरी का एक यूनिक फीचर है जिसकी हेल्प से आप सीखते हो कि आपका जो Domain इन्वायरमेंट है ना, उसके अंदर जो एक्टिविटी है, उसके अंदर जो बेसिकली रेप्लिका है वो कैसे मैनेज होती है। तो गाइस थोड़ा सा कंफ्यूजन है, you know that कि आपके आपने ऑलरेडी पहले से बहुत सारे वीडियो सर्च की होगी, गूगल पे सर्च किया होगा, माइक्रोसॉफ्ट डॉक्यूमेंट को आपने देखा होगा, लेकिन हम कोशिश करते हैं आपको बहुत ही ईजी लैंग्वेज में समझाने की कि FSMO रोल का जो एक्यूरेट टास्क है ना, जो ट्रांसफरिंग है या जो इसकी अवेलेबिलिटी है, उसको कैसे मैनेज किया जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं या पहली बार चैनल पे विजिट किए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि Teach Me Cloud एक ऐसा सिंगल चैनल है जो आपको मल्टीपल टेक्नोलॉजीज की वीडियो प्रोवाइड करता है, साथ ही साथ आपको 100% लाइव प्रैक्टिकल दिखाता है, वो भी विदाउट एनी स्किप। कोई भी स्किप नहीं, कोई भी गैप नहीं, आपको जितने भी स्टेप मिलेंगे वो जेन्युइन मिलेंगे और एंड तक मिलेंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप हमारी वीडियो को फॉलो करते हैं ना, तो डेफिनेटली आप सेम स्टेप का इस्तेमाल करके आप अपने खुद के एनवायरनमेंट में, खुद के सेटअप में इंप्लीमेंट करेंगे और आपको रिजल्ट भी मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। FSMO रोल को समझने की कोशिश करते हैं कि इसमें पर्टिकुलर कितने रोल्स होते हैं, उन रोल को यूज कैसे किया जाता है। साथ ही साथ हम देखेंगे कि अगर आपके पास more than one Active directory है, more than one domain controller environment में है, तो कैसे इस FSMO रोल को एक Domain से दूसरे Domain में ट्रांसफर करते हैं। तो गाइज सबसे पहले तो हमें ये क्लियर कर लेना है कि FSMO रोल को समझने से पहले हमें रेप्लिकेशन आना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, क्योंकि ये जो FSMO रोल है वो रेप्लिकेशन के ऊपर डिपेंडेंट करता है। अगर आपको रेप्लिकेशन आता है, Domain का रेप्लिकेशन आता है, या उनके अंदर जो एक्टिविटी होती है उसकी रेप्लिका आपको अच्छे तरीके से पता है, तो डेफिनेटली आप FSMO रोल को अच्छे से डिफाइन कर सकते हैं। तो चलिए पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं FSMO roles के अंदर कितने रोल्स अवेलेबल हैं, फिर उनको सेग्रीगेट करते हैं कि कौन सा रोल हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर में जाएगा, कौन सा रोल हमारा Domain वाइड में जाएगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करें नंबर ऑफ रोल्स की, FSMO के अंदर जो नंबर ऑफ रोल्स हैं वो कितने हैं, तो टोटल नंबर ऑफ रोल्स अपने पास पांच हैं। पांच डिफरेंट रोल्स आपको मिलेंगे FSMO के अंदर और उन रोल को दो पार्ट में कैटेगराइज किया गया है। चलिए पहले लिस्ट निकाल लेते हैं हम कि वो कौन-कौन से रोल हैं जो FSMO में हमें पढ़ने को मिलेंगे या जो FSMO में अवेलेबल रहते हैं। तो सबसे पहला जो रोल है वो है अपने पास स्कीमा मास्टर, ठीक है, ये आपका पहला रोल है स्कीमा मास्टर। उसके बाद हम बात करेंगे Domain नेमिंग मास्टर। तीसरे अगर हम रोल की बात करें तो पीडीसी इमुलेटर। चौथा अपने पास है आरआईडी मास्टर, ठीक है, और पांचवें अगर हम रोल की बात करें तो इंफ्रास्ट्रक्चर मास्टर।
ठीक है, ये चार डिफ-, पांच डिफरेंट रोल्स हैं जो आपके एक्टिव डायरेक्टरी इंस्टॉलेशन के बाद ऑटोमेटिक अवेलेबल हो जाते हैं। लेकिन इसमें हमें करना है सेग्रीगेशन। ठीक है, तो जो आपका स्कीमा मास्टर और Domain नेमिंग मास्टर है इसका टास्क अलग है, जो अपने पास पीडीसी इम्यूलेटर है, आरआईडी मास्टर है या अपने पास इंफ्रास्ट्रक्चर मास्टर है, इन तीनों का रोल अलग है। लेकिन इन रोल को समझने के लिए सबसे जो ज्यादा इंपॉर्टेंट, अ, चीज है वो है रेप्लिकेशन को समझना। तो गाइज एक छोटा सा इंफ्रास्ट्रक्चर हम बना लेते हैं यहाँ पे। मान लीजिए एक अपने पास Domain इन्वायरमेंट है, अ, ये अपने पास कुछ डोमेन्स लगे हैं, ठीक है, और इसमें जो मेन Domain है उसका नाम है इंडिया डॉट कॉम। ठीक है, ठीक है, ये अपने पास एक इंडिया डॉट कॉम है, ये आपका डी सी वन, ये आपका डी सी टू और ये अपने पास डी सी थ्री। ये एक पूरा का पूरा इन्वायरमेंट है जो कि इंडिया डॉट कॉम के नाम से बनाया गया है। दूसरा अपने पास एक दूसरा Domain है, दूसरा Domain है जिसका नाम है डेली डॉट कॉम। ठीक है, ये अपने पास डेली डॉट कॉम है, इसके अंदर भी, अ, डी सी वन और आपका डी सी टू और डी सी थ्री अवेलेबल है। ठीक है, तो ये तीन डिफरेंट Domain आपके इंडिया डॉट कॉम में, तीन डिफरेंट Domain आपके, अ, डेली डॉट कॉम में अवेलेबल है। अब इनके बीच में जो रेप्लिका स्टैब्लिश होती है, जो रेप्लिकेशन होता है, अगर हमें रेप्लिकेशन प्रॉपर तरीके से पता है तो इन रोल की एक्टिविटी, इन सभी पांचों रोल की एक एक टास्क के बारे में हम डिस्कस कर सकते हैं properly with the help of practical. तो जो दिल्ली डॉट कॉम है और जो इंडिया डॉट कॉम है, एज पर द नेम दोनों ही डिफरेंट Domain है, दोनों ही सेपरेट Domain है। इनके बीच में हमें क्या करना है, रेप्लिकेशन स्टैब्लिश करनी है। तो अगर हम रेप्लिकेशन की बात करें, Domain के रेप्लिकेशन की बात करें, तो दो डिफरेंट टाइप्स ऑफ रेप्लिकेशन हैं, दो डिफरेंट तरीके के रेप्लिकेशन अवेलेबल हैं। एक आपका इंट्रासाइट और एक है आपके पास इंटर, इंटरसाइट। इंट्रासाइट और इंटरसाइट के बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। Domain रेप्लिकेशन की बात करें तो इंट्रासाइट और दूसरा है इंटरसाइट। ठीक है, जो इंट्रासाइट Domain है, रेप्लिका है, वो 24/7 आपका रेप्लिकेट होता रहता है पर सेकेंड। लाइव रेप्लिकेशन, रेप्लिकेशन बोल सकते हो। मतलब आप एक इन्वायरमेंट में अगर कोई एक्टिविटी कर रहे हैं ना, यहाँ पे तीन डिफरेंट डीसी हैं और कोई भी चेंजेस आप अगर डीसी वन में कर रहे हैं, आप कोई यूजर बना रहे हैं, आप कोई ओयू बना रहे हैं, आप कोई कंप्यूटर ऐड कर रहे हैं, तो उनकी इंफॉर्मेशन 24/7 आपके जितने भी डीसी हैं एक इन्वायरमेंट में एक Domain से कनेक्टेड, वो रेप्लिकेट होते रहेंगे आपस में 24/7, या बोल सकते हो लाइव रेप्लिका। लेकिन जब आपके इन्वायरमेंट में पूरा का पूरा Forest अवेलेबल है, इंडिया डॉट कॉम और दिल्ली डॉट कॉम, इनके बीच में आपने एक, अ, ट्रस्ट रिलेशनशिप स्टैब्लिश किया है, जो इनके बीच में रेप्लिकेशन होगा उसको हम इंटर साइट रेप्लिकेशन कहते हैं। और इनके बीच में जो गैप आता है ना, इनके बीच में जो गैप होता है वो बेसिकली होता है 180 मिनट का।
Got it? 180 मिनट का गैप होता है। 180 मिनट के अंदर, हम ये नहीं कह रहे कि 180 मिनट पूरा का पूरा लगेगा, 180 मिनट तक में, 180 मिनट तक आपके जो चेंजेस होंगे वो आपकी अगली साइट में, जो सेकंड साइट है अपने पास दिल्ली डॉट कॉम, उसमें वो आपकी, आपके चेंजेस जो हैं रिफ्लेक्ट करना स्टार्ट हो जाएंगे। Got it? तो जो एडी आपने बनाया है, एक जो Domain कंट्रोलर आपके बन, अ, क-, काम कर रहे हैं एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में, इंडिया से जु-, जुड़े हुए हैं, वो आपके इंटर, इंट्रा साइट कर, अ, कंसिडर किए जाएंगे। जो आपका दूसरा दिल्ली डॉट कॉम और इंडिया डॉट कॉम के बीच में कम्युनिकेशन करते हैं उसको हम इंट्रा साइट रेप्लिकेशन बोलते हैं, जिसके अंदर रेप्लिकेशन होने में जो टाइम लगता है 180 मिनट का लगता है। ठीक है, अब नेक्स्ट अगर हम बात करें इन, इन पर्टिकुलर स्कोप के बारे में, इन पर्टिकुलर रोल्स के बारे में, बारे में, तो इन रोल्स का क्या टास्क है वो हम देखते हैं। गाइस, जो स्कीमा मास्टर और Domain नेमिंग मास्टर है, जो पहले स्टार्टिंग के दो हमने जैसे कि लिस्ट में मेंशन किया है, अ, स्कीमा मास्टर और Domain नेमिंग मास्टर जो है वो आपका Forest वाइड Domain कहलाते हैं, Forest वाइड रोल कहलाते हैं। Forest wide role in the sense कि ये दोनों जो रोल है ना वो आपके दोनों इन्वायरमेंट में, जब तक आपके पास Forest का इन्वायरमेंट रह ही रहेगा, ये टास्क नहीं परफॉर्म करेंगे। लेकिन अगर हम बात करें पीडीसी एमुलेटर, आरआईडी मास्टर और इंफ्रास्ट्रक्चर मास्टर, ये तीनों जो रोल्स हैं वो Domain वाइड रोल्स कहलाते हैं। तो टोटल जो रोल है वो कौन-कौन से हैं? Forest वाइड रोल और Domain वाइड रोल। तो Forest वाइड और Domain वाइड की अगर हम बात करें तो Forest में दो रोल कंसीडर किए जाते हैं, दो रोल आते हैं, स्कीमा मास्टर आता है और Domain नेमिंग मास्टर आता है। Domain वाइड रोल की बात करें तो इसमें पीडीसी एमुलेटर आता है, आरआईडी मास्टर आता है, इंफ्रास्ट्रक्चर मास्टर आता है। तो थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं Forest वाइड रोल में जो स्कीमा मास्टर है इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। तो गाइस, जो Forest, जो स्कीमा मास्टर है ये हमारे यूजर्स के एट्रीब्यूट्स को कंटेन करता है। Domain नेमिंग मास्टर की बात करें तो जैसे मान लीजिए आपने इंडिया डॉट कॉम के अंदर एक आपने Domain बनाया Noida dot India dot com, got it, और आपने दूसरा जो है दिल्ली डॉट कॉम। आप जब नया Domain स्टैब्लिश करते हैं, जब कोई Domain प्रमोट करते हैं या जब कोई Domain डिमोट करते हैं, उन, उसकी इंफॉर्मेशन हमारा Domain नेमिंग मास्टर कंटेन करके रखता है। और स्कीमा मास्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है कि जो आपके यूजर्स आपके इंडिया डॉट कॉम से जुड़े हैं या जो यूजर आपके दिल्ली डॉट कॉम से जुड़े हैं उनके बीच में क्लैश ना होने पाए। मान लीजिए आपने एक यूजर बना लिया, यूजर का नाम है एक्स वाई जी, आपने इंडिया डॉट कॉम में भी एक्स वाई जी बना लिया और दिल्ली डॉट कॉम में भी एक्स वाई जी बना लिया, तो आप देख रहे हो कहीं ना कहीं दोनों का जो यूजर है वो सेम है, गॉट it, और दोनों इंडिया डॉट कॉम और दिल्ली डॉट कॉम के बीच में आपने रेप्लिका तैयार कर रखी है। तो जो वो 180, अ, मिनट का गैप है ना, उस गैप के अंदर अगर आपने दोनों साइड एक्स वाई जी नाम का यूजर बना लिया तो आपका एक यूजर ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा, एक यूजर ऑटोमेटिकली आपका काम करना बंद कर देगा, क्योंकि Domain naming master, schema master उसको वर्क परफॉर्म नहीं करने देगा।
उसी तरीके से Domain के साथ होता है कि आप एक पूरे एनवायरनमेंट में जो Domain नेम रखेंगे यूनिक रखेंगे, अगर गलती से भी आपने कोई Domain नेम मेंशन कर दिया तो वो काम नहीं करेगा या बता देगा कि Domain नेम ऑलरेडी एग्जिस्ट। तो ये हो गई अपने पास स्कीमा मास्टर और Domain नेमिंग की मास्टर की बात। PDC emulator, parent domain controller, ठीक है ना। पीडीसी एमुलेटर जो पेरेंट Domain कंट्रोलर एमुलेटर है, एंटी सर्वर जब था, जब हम Server 2003 की बात करते हैं या 2008 के पहले जितने भी सर्वर थे उसमें आप देखो तो बैकअप Domain कंट्रोलर हम लोग बनाते थे। तो बैकअप Domain कंट्रोलर की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती थी कि अगर आपका मेन Domain काम करना बंद कर दे रहा है तो बैकअप Domain कंट्रोलर सभी एक्टिविटी को हैंडल कर लेता था, हर एक एक्टिविटी को प्रोसीड कर देता था। लेकिन उसके बाद 2008 सर्वर के आने के बाद बैकअप Domain का जो टास्क है वो कन्वर्ट होकर एडिशनल Domain कंट्रोलर में आ गया। और अब जो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है पीडीसी एमुलेटर की, ये हमारे यूजर्स के, ये हमारे कंप्यूटर्स के Domain कंट्रोलर के टाइम को सिंक्रोनाइज करने का काम करता है। Got it? ये हमारे यूजर जो डीसीज हैं उनके टाइम को सिंक्रोनाइज करने का काम करेगा। आरआईडी मास्टर, जो अपने पास आरआईडी मास्टर होता है, you know that कि जब भी हम कोई यूजर बनाते हैं आरआईडी पूल 500 की कैपेसिटी का हर एक Domain कंटेन करके रखता है। तो जो आरआईडी मास्टर है ये हमारे यूजर्स के जो डिटेल्स है, जो उनकी आरआईडी नंबर्स हैं, उनको कंटेन करके रखेगा। और साथ में अगर हम बात करें इंफ्रास्ट्रक्चर मास्टर की बात करें तो इंफ्रास्ट्रक्चर मास्टर जो हमारे पास इन्वायरमेंट में यूजर्स रन कर रहे हैं उनकी इंफॉर्मेशन, जो उनके नेम है, उनको रेप्लिकेट उन, उनको रेप्लिकेट करने में हेल्प करता है। और साथ ही साथ एक यूजर दोबारा ना इस्तेमाल किया जाए, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर मास्टर की होती है। तो गाइज ये था अपने पास इंफ्रास्ट्रक्चर FSMO रोल के अंदर अवेलेबल रोल्स की इंफॉर्मेशन। अब हम बात करने वाले हैं इनको ट्रांसफर कैसे किया जाता है। तो अपने पास सेटअप रेडी है, दो सर्वर हमने इंस्टॉल कर रखे हैं। उन दोनों सर्वर के बीच में, उन दोनों डीसी के बीच में हम आपको स्टेप दिखाते हैं कि कैसे आप अपने रोल को, FSMO रोल को ट्रांसफर करते हो step by step with the help of CLI और with the help of GUI। तो चलते हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन पे और डिस्कस करते हैं प्रोसीजर के बारे में कि कैसे हम इस्तेमाल करके, कौन सा प्रोसीजर, कौन सी कमांड इस्तेमाल करके हम अपने रोल को ट्रांसफर कर सकते हैं। तो चलिए स्क्रीन पे चलते हैं और आपको स्टेप।
चलिए हम आ गए हैं अपने डेस्कटॉप की स्क्रीन पे और यहाँ पे हम आपको सेटअप दिखा देते हैं कि आपको अगर FSMO रोल ट्रांसफर करना है तो क्या क्या प्रीरिक्विजिट है इसकी। तो गाइज यहाँ पे हमने एक Domain कंट्रोलर इस्टेब्लिश किया है और ये अपने पास एडिशनल Domain कंट्रोलर है। Domain का जो नेम है वो ट्रेनिंग डॉट कॉम है। तो एक बार वेरीफाई कर लेते हैं इसका जो आईपी एड्रेस है उसको, और दोनों मशीनों को आपस में कम्युनिकेट कर लेते हैं। ट्रांसफर करने के लिए कोई भी प्रीरिक्विजिट ज़्यादा नहीं है, बस आपके पास एक एडिशनल Domain कंट्रोलर होना चाहिए। दोनों मशीनें आपस में कम्युनिकेट करें सक्सेसफुली, है ना, और उसके बाद हम इसको ट्रांसफर कर सकते हैं। तो आईपी कॉन्फ़िग करके एक बार कंफर्म कर लेते हैं इसकी आईपी।
टू हंड्रेड जो अपने पास Domain है उसकी आईपी टू हंड्रेड है। एडिशनल Domain कंट्रोलर की आईपी भी देख लेते हैं यहाँ पे। सी एम डी हमने टाइप किया आई पी कॉन्फिग, ठीक है, टू हंड्रेड टेन। तो एक बार कम्युनिकेशन कर लेते हैं, दोनों के बीच में पिंग करा लेते हैं one sixty eight dot zero dot two one zero, सही है। Additional domain controller domain controller से कम्युनिकेट कर रहा है। मीनवाइल हम दोनों के बीच में कम्युनिकेशन देख लेते हैं जीरो डॉट टू हंड्रेड, ठीक है, सॉरी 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 पिंग की स्पेलिंग थोड़ा सा मिस्टेक हो गई है। चलिए, दोनों मशीनें आपस में कम्युनिकेट कर रही हैं, दोनों मशीनें आपस में पिंग कर रही हैं सक्सेसफुली। तो एक ये प्लस पॉइंट हो गया कि अपने पास दोनों सिस्टम जो है आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं। कुछ भी नहीं करना है हमें। एडिशनल Domain कंट्रोलर पे सीएमडी पे जाइए आप, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें एडिशनल Domain कंट्रोलर की, तो अगर इसका कंप्यूटर हम चेक करेंगे, इसका कंप्यूटर नेम को चेक करेंगे ना, दिस पीसी को चेक करेंगे, तो ये जो मेंबर है demo dot training dot com, demo इसका कंप्यूटर नेम, ट्रेनिंग डॉट कॉम हमारा Domain, और ये अपने पास मेन Domain है। इसका कंप्यूटर चेक करें तो इसमें हमने क्या रखा है, कंप्यूटर नेम क्या रखा है, ये अपने पास विन समथिंग, और जो Domain नेम है वो ट्रेनिंग डॉट कॉम है। मतलब ये जो हमारा रूट Domain है और ये अपने पास एडिशनल Domain कंट्रोलर है। तो गाइज अगर हम लास्ट क्लास की बात करें तो आई थिंक हमने एक आपको वीडियो प्रोवाइड की है जिसमें हमने एडिशनल Domain कंट्रोलर क्रिएट करना दिखाया था कि कैसे आपके यूजर्स रेप्लिकेट करते हैं। तो आप प्रीवियस वीडियो को चेक कर सकते हैं अगर आपको एडिशनल Domain कंट्रोलर क्रिएट करना है तो उसमें सभी स्टेप प्रॉपर तरीके से मेंशन किए गए हैं। अभी हम आते हैं अपने टॉपिक पे, एजेंडे पे आते हैं कि हमें क्या क्या परफॉर्म करना है। तो ये Domain कंट्रोलर को हमने ओपन किया। सीएमडी पे आपको चेक करना है कि आपका जो FSMO Roles हैं, जो पांचों रोल के बारे में हमने अभी व्हाइट बोर्ड पे देखा था, वो रोल अगर आपको चेक करना है कि वो रोल्स कहाँ पे अवेलेबल हैं, तो आपको एक छोटी सी कमांड एग्जीक्यूट करनी है। कमांड है नेट डम स्पेस क्वेरी, ठीक है, स्पेस FSMO। जब आप ये कमांड एग्जीक्यूट करेंगे ना तो इससे क्या मिलेगा, आपको डिटेल मिल जाएगी कि आपका जो Domain कंट्रोलर है ना, जो जो FSMO Roles है वो कहाँ पे अवेलेबल है। तो आप देखो यहाँ पे पांचों रोल्स आपके कहाँ पे अवेलेबल हैं, विंड मतलब Domain कंट्रोलर के ऊपर, ठीक है। सभी सिस्टम्स आपके एक ही सर्वर के ऊपर अवेलेबल है। हमें क्या करना है, इन रोल्स में से कुछ रोल को ट्रांसफर करना सीखेंगे कि कैसे हम इस रोल को ट्रांसफर करते हैं दूसरे कंप्यूटर पे, दूसरे Domain कंट्रोलर पे। सिंपल सी कमांड है नेट डेम क्वेरी हमारा जो है वो चेक करने के लिए। दूसरी जो कमांड है, अगर आप कमांड की है तो आप यहाँ पे रोल से इंटर कर दोगे। रोल्स इंटर कर छोटी सी कमांड एग्जीक्यूट करनी है। हमने चेक कर लिया कि नेट डेम क्वेरी से हम चेक कर लेंगे कि रोल्स कहाँ पे अवेलेबल है। लेकिन अगर आपको ट्रांसफर करना है तो N T D S util command के जरिए N T D S util command execute करेंगे, प्रॉम्प्ट चेंज हो जाएगा हमारा, हम आ जाएंगे एन टी डी एस की कमांड में। और यहाँ पे आपको चेक एक छोटी सी कमांड एग्जीक्यूट करनी है रोल्स। रोल्स पे क्लिक करने के बाद जो अगली कमांड आपको मेंशन करनी है वो है कनेक्शंस। आप यहाँ पे कमांड एग्जीक्यूट करेंगे कनेक्शन का।
ठीक है, कनेक्शन के बाद किससे कनेक्ट कराना चाहते हो, जिस सर्वर पे आप अपने रोल को ट्रांसफर करना चाहते हैं उस सर्वर की आईपी, उस सर्वर की आईपी, उस सर्वर का नेम आप यहाँ पे मेंशन कर देंगे एक कमांड के थ्रू। कमांड है आपके पास कनेक्ट टू सर्वर स्पेस उस Domain का नेम जो Domain से आप जोड़ना चाहते हो, तो demo dot training dot com ये अपने पास वो Domain है, वो सर्वर है जिसमें हम जोड़ना चाहते हैं, जिसमें हम रोल को ट्रांसफर करना चाहते हैं, और इंटर प्रेस कर देंगे। ठीक है, connected to the domain demo dot training dot com, ये आपका सक्सेसफुली हो गया। आप एक छोटी सी कमांड एग्जीक्यूट कर दो क्विट की, आप क्विट कर देंगे। क्विट करने के बाद, सॉरी क्विट करेंगे Q U I T, sorry ये गलती से लग गया। क्विट करने के बाद जो भी रोल आपको ट्रांसफर करना है, जो भी रोल आपको ट्रांसफर करना है, तो आप कमांड एग्जीक्यूट करेंगे ट्रांसफर, और जिस रोल को आप ट्रांसफर करना चाहते हैं, मान लीजिए आपने प्लान किया आर I D master का, तो आप यहाँ पे टाइप करेंगे आर I D master और इंटर कर देंगे। इंटर करने के बाद आप देखो यहाँ पे एक रोल आ गया, do you want to transfer, yes हम ट्रांसफर करना चाहते हैं। ये पहली कमांड आपकी एग्जीक्यूट की। इसी तरीके से आपको क्या करना है, कमांड वही रखनी है ट्रांसफर की, सिर्फ आपको जो रोल है ना, रोल का नेम चेंज कर देना है। तो रोल हम यहाँ पे अगला जो ट्रांसफर करने वाले हैं, मान लीजिए स्कीमा मास्टर चेंज करना चाहते हैं, ठीक है, स्कीमा मास्टर आपने सिर्फ नाम रखा, रोल का नाम रखा, रोल का नेम मेंशन करने के बाद इंटर किया, यस किया, वो ट्रांसफर हो गया। उसी तरीके से अगेन ट्रांसफर, हम कौन सा रोल ट्रांसफर करना चाहते हैं वो आप डिसाइड कर दीजिए, पीडीसी, पीडीसी इंटर यस। तो तीन डिफरेंट रोल हम जो है सर्वर से ट्रांसफर कर चुके हैं। अब अगर आप यहाँ पे इसको हम कनेक्ट करते हैं, इसी तरीके से पांचों रोल को आप ट्रांसफर करना है तो पांचों रोल ट्रांसफर कर देते हैं। हम अभी यहाँ पे करते हैं, इसको एग्जिट करते हैं और सीएलएस कर देते हैं और आपको दिखाते हैं नेट डम क्वेरी जब स्पेस FSMO जब आप एग्जीक्यूट करोगे तो आप देखोगे कि जो रोल्स हैं आपके पास वो डिवाइड हो चुके हैं। तीन रोल आपके demo demo demo, schema master demo dot training dot com, domain naming master win something dot training dot com, PDC emulator demo पे है, आरआरडी पूल मास्टर डेमो पे है, इंफ्रास्ट्रक्चर आपका विन पे है। तो आप इन कमांड के थ्रू जो आपका N T D S dot util command है, इस कमांड के जरिए आप अपने रोल को ट्रांसफर कर सकते हैं। तो गाइस उम्मीद है कि आपको सभी स्टेप प्रॉपर तरीके से समझ में आ गए होंगे। फिर भी अगर आपको कोई डाउट या कोई क्वेश्चन लगता है तो प्लीज कमेंट ड्रॉप करिए, हम कोशिश करेंगे उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे आप अपने इस FSMO रोल को GUI के थ्रू ट्रांसफर करते हैं। तो गाइज आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं अगली वीडियो में और आपको डिस्क्राइब करते हैं और practical. Take care and bye bye.